अलवर में सफाई विवस्ता को ध्यान में रखते हुए फिन लेंड से मंगाए गए दो अत्या धुनी कचरा संग्रहन पातरों का शेहर विधायक बनवारी लाल सिंगल ने उधगाटन किया ये कचरा संग्रेहन पात्र पूर्णों से कवर्ड है इस कचरा संग्रेहन पात्रों के लगने से गंदगी बदबू और बिमारी फैलने के भी आशंका कम रहेगी इस पर दस लाक रुपे का लगबक खर्चा आया है इस कचरा संग्रेहन पात्रों में सेंसर भी लगाए गए है जिसमें 80 परतिशत भरने के बाद इसमें सायरन बजने लगेगा ये कचरा संग्रेंड पातर 10-10 फिट गहरे हैं इनके खाली कराने और देख रेक्ती जिम्मेदारी नगर परिशत की रहेगी इस मोके पर शहर विदायक ने शहर में अन्य विकासकारों के बारे में भी बताया आपने दिखाई है, सब लोगों उने प्रेम से देखा है, बिलकुल ध्यान से देखा है और ये जो इस चोक है, इसमें से मैं आप से कहना चाना हूँ चुपाटी जी यहां से मातर चार-पांच घर आगे मेरे दिलों के बात है और मैं दो जड़र होने कई चींशार है, अब जो पर लेकिन आपने इस को बदलने का थाम किया है और मैं आपको इस बात बता रहा हम कि जब आदमी जहां जिस गाउन में पेदा होना है आदमी अम्रीका चला जाता है उनके साथ सबापतिय शोक खन्ना शेहर अध्यक्ष रशोक गुपता पाशत सीतराम चोधरी और मंडल अध्यक्ष केके मदान सहीद काफी संख्या में भाजापक कारे करता और इस्थानेवासी मुझूद रहे संख्यान केंद्र का उद्गाटन हमने यहां दिल्ली दरवाजे में किया है यह वो जगह है जहां से अलवर के भूट सारे मौले कनेक्टेड हैं यहां से हमारे पूरे शेहर वासी वकील लोग कचरी जाते हैं सब जाते हैं तो यहां कचरा ज्यादा होने के कारण पर्मानेंट हमारे को शिकैत मिलती रहती है अब यह नए टाइप का कचरा पात्र फिन लेंड से मंगवाया गया है यहां लगाया है अब सब शेहर वासीनों से आपके मीडिया के ज्वारा निवेदन करेंगे कि कचरा अपने पास में किसी भी ठैडी में डालके इसके अंदर डालें और कचरा हम उठा के ले जाएंगे हमने बिल्कुल कचकी कचरा और गंदिगी और जानवरों से यहां से मुक्ती दे कर दी है लेकिन यह मुक्ती जब होगी जब यह मलने वाले शेहर वाले हमारा सेयोग करेंगे